Guru Nanak Dev ji, पहली पातिशाही। Guru Nanak Dev ji का अवतार। जोर जबर और हाकमों के अत्याचारों से संतप्त सृष्टि की पुकार सुनकर जब अकाल पुरुष ने Guru Nanak देव जी के रूप में जगत जलंदे की रक्षा करने के लिए माता तृप्ता जी के गर्भ से महिता कालू चंद जी बेदी क्षत्री के घर राय भोए की तलवंडी, जिसे आज ननकाना साहिब कहा जाता है, में कार्तक सुदी पूर्णमासी 29 अक्टूबर 1469 को अवतार धारण किया। महिता कालू चंद जी ने जन्म कुंडली बनवाया। गुरु जी के प्रातः काल अवतार धारण के उपरांत जब दिन हुआ तो महिता जी ने पंडित हरदयाल को बुलाकर कहा कि बालक की जन्म कुंडली बनाओ और लग्न मुहूर्त देखकर बताओ कि बालक कैसा होगा, माता पिता और तथा खानदान का नाम उज्जवल करने वाला होगा या कुछ काम बिगाड़ू होगा। तो अब पंडित हरदयाल जी ने बालक के लक्षण देखे। मानव मात्र ने पंडित महिता जी को कहा कि बालक की दाय को बुलाकर पूछो कि जन्म समय इसके मुंह से कौन सी आवाज़ निकली थी। तब दौलता दाई ने आकर बताया कि पंडित जी, मेरे हाथों में अनेक बालकों ने जन्म लिया है, परंतु इस तरह का बालक मैंने आज तक कोई नहीं देखा। और बालक तो जन्म लेकर रोते हैं, परंतु यह तो हंसता था और घर में ऐसे लगता था जैसे दोपहर का सूर्य निकल आया हो। सारे घर में सुगंधित फैल गई थी। दौलता दाई की यह बातें सुनकर पंडित जी ने अनुभव कर लिया कि यह कोई अवतार पैदा हुआ है, इसके दर्शन करने चाहिए। जब दौलता दाई बालक को बाहर लेकर आई तो पंडित जी हरदयाल ने उसके चिन्ह चक्र देखकर बताया कि महिता जी, यह आपका बालक तो बहुत ही भाग्यशाली है, इसमें सारे ही लक्षण शुभ प्रतीत होते हैं। यह या तो कोई चक्रवर्ती राजा होगा और अथवा कोई और बड़ा पुरुष जिसके सिर पर छत्र झूलेगा। इसका नाम मैं तेरहवें दिन रखूँगा। तब जब तेरहवां दिन हुआ तब माता और बालक ने स्नान कर लिया तो पंडित हरदयाल ने जन्म कुंडली से विचार करके बालक का नाम नानक रखा और महिता जी को कहा कि जिस तरह यह नानक नाम मिला जुला हिंदू मुसलमान का साझा है, इसी तरह इसको दोनों ही अपना करके मानेंगे। यह दोनों का साझा होगा, दोनों का उद्धार करेगा। पंडित जी की यह बातें सुनकर महिता जी बहुत ही प्रसन्न हुए और पंडित जी को मर्यादा अनुसार आटा, गुड़, कपड़ा और नकद भेंट देकर विदा किया।
अब गुरु जी की बाल लीला की बात करते हैं। जब गुरु जी पाँच वर्ष के हो गए तो अपने हम उम्र बालकों के साथ खेलने लगे। गुरुजी अन्य बालकों को बहुत प्यार करते थे और उन्हें खाने और खेलने की वस्तुएं घर से ले जाकर बांट देते थे। आप जी के इस स्वभाव को मेहता कालू जी अच्छा नहीं समझते थे, जिस कारण कई बार आप जी को डांट भी खानी पड़ती थी। मगर लोग आप जी के इस उदार स्वभाव की बहुत श्लाघा करते थे और साथी बालक आपके साथ बहुत प्रेम करते थे। अब पांधे के पास पढ़ने बैठना। बाबा कालू जी ने आप जी को चुस्त और उदार देखकर पांधे के पास शुभ दिन वार पूछकर नए वस्त्र पहनाकर और पांधे के लिए योग्य भेंट, कुछ मिष्ठान और नकदी लेकर पाठशाला ले गए। गोपाल पांधे को अच्छी तरह प्रेम प्यार सहित हिंदी पढ़ाने की पक्की करके महिता जी घर को आ गए। पांधा गुरु जी को अपने हाकम राय बुलार के पटवारी कालू चंद जी का पुत्र समझकर बड़े उत्साह और प्रेम से पढ़ाने लगे। कुछ दिन पढ़ाई के पश्चात ही पांधा आप जी की स्मरण शक्ति को देखकर आप जी को एक होनहार बालक समझकर बड़ी श्लाघा करता है और महिता कालू जी के पास बड़ी उपमा करता कि आप जी का यह बालक बड़ा बुद्धिमान और होनहार है। एक दिन गुरु जी ने पांधे जी को कहा कि पांधे जी, यह बंधन रूप लेखा अब मैंने नहीं पढ़ना, आप मुझे वह लेखा पढ़ाओ जो अंत समय यमों के बंधनों से मुझे छुड़ाए। तो गुरु जी के यह विचार सुन समझ कर पांधे जी ने कहा कि जो कुछ आपके विचार हैं यह ठीक है, मगर जो नाम जपने वाले हैं उनको गरीबी दिशा गरीबी दशा में देखा जाता है, फिर मरना भी सभी का समान रूप से ही होता है। तो गुरु जी ने कहा, पांधे जी, ज्ञानी और अज्ञानी के मरने में भेद है। जैसा कि अज्ञानी पुरुष अंत को शोक और चिंता के साथ कई प्रकार के विषय विकारों को लेकर मरते हैं, मगर नाम जपने वाले ज्ञानी लोग परमात्मा को सदा अपने अंग संग देखते हैं और यमों से निर्भय होकर शरीर त्यागते हैं। फिर पांधे ने हैरान होकर पूछा कि महाराज, जो पुरुष सारी उम्र रंग तमाशों में ही व्यतीत कर देते हैं, कभी नाम स्मरण नहीं करते, उनका अंत में क्या हाल होता है? तो इस पर गुरुजी बोले, इक आवह इक जाह, उठ रख रखियाह नाव सलार। इक उपाय मंगते इक ना वड़े दरबार। अगे गईया जानिए विन नावै वेकार। जब पांधे जी ने कहा, महाराज, जो पुरुष कभी भूल कर भी नाम नहीं जपते उन्हें मालिक का डर क्यों नहीं लगता कि वे नाम स्मरण करें? तो गुरुजी फिर से बोले, भय तेरे डर अगला खाप खाप छिजै देह, नाव जिना सुल्तान खान होदे डिठे खेह। नानक उठी चलिया सब कूड़े टूटे नेह। गुरु जी के यह वचन सुनकर पांधे ने हाथ जोड़कर आप जी से क्षमा मांगी कि अगर मैंने अयोग्य बात कह दी है तो उसे क्षमा कर दें। अब मुल्ला के पास पढ़ने बैठना। पांधे गोपाल से लेखाकारी की पढ़ाई पूरी करके जब गुरुजी को कुछ महीने बीत गए तो महिता कालू चंद जी आपको फारसी पढ़ने के लिए मुल्ला कुतुबुद्दीन के पास ले गए। कुछ मिष्ठान और नकदी मुल्ला की भेंट रखकर कहा कि इसको प्यार से पढ़ाना, क्योंकि यह कुछ प्यार से ही पढ़ता है। जब इस तरह कुछ समय मुल्ला के पास पढ़ते हुए व्यतीत हो गया तो एक दिन गुरुजी गांव से बाहर एक वृक्ष के नीचे चादर तान कर चुपचाप लेट गए। तत्पश्चात रोज ही की रोज ही उस तरह गुरुजी करने लगे। तो महिता कालू चंद जी ने यह समझकर कि इसको कोई भूत प्रेत की छाया है, उन्होंने मुल्ला को कहा कि नानक को चलकर देखो, उसको कोई छाया पड़ गई है। तब मुल्ला ने गुरुजी के पास बैठकर दुआ की कि हे नानक हे नेक बालक, तेरे ऊपर परवरदिगार की मेहर हो, तुम मुझे बताओ कि तेरे इस तरह चुप रहने का और लेटे रहने का क्या कारण है? खुदा के लिए अपने मन की बात बताओ। तब गुरुजी उठकर बैठ गए और यह विचार तिलंग रागू में बोले, दुनिया मुकामे फानी तहकीक दिलदानी, ममसर मुई अजराइल गिरफ्तह दिल हेच न दानी। हे मुल्ला जी, मैं यह दुनिया नश्वर जानकर सदा मौत से डरता रहता हूँ, इसलिए मेरी यह दशा है। मुल्ला ने कहा, अभी तो आप बच्चे हो, आपको यह बातें नहीं सोचनी चाहिए। जवान होकर स्त्री पुरुष स्त्री पुत्रों के सुख प्राप्त करो और संसार के रंगों का आनंद भोगो।
तो इस पर गुरुजी ने कहा, मुल्ला जी, मौत का कुछ पता नहीं किस समय आ जाए, इसलिए मन को विकारों की ओर से मोड़कर परमेश्वर आगे सदा ही विनयशील बने रहना चाहिए। तो मुल्ला ने कहा, आपकी यह बात सच्ची है कि मन को सदा प्रभु के स्मरण में लगाए रखना चाहिए, परंतु फिर भी क्यों आपके माता-पिता और संबंधी आपकी इस दशा पर दिलगीर है? आपको उठकर इनके साथ घर जाओ और काम-काज करके सबको प्रसन्न रखो। इस पर गुरुजी बोले, मुल्ला जी, किसी भी स्त्री पुरुष संबंधी ने अंत समय साथ नहीं देना, इसलिए इनके लिए परमात्मा को नहीं भूलना चाहिए। यह बात सुनकर मुल्ला ने गुरुजी की बहुत श्लाघा की कि आप इस छोटी सी अवस्था में परमेश्वर के रंग में रंग गए हो। तो गुरुजी बोले, पुरुष रात दिन बुरे विकारों में घूमता रहता है, नेकी का काम कभी नहीं करता। मेरा भी यही हाल है, मेरी श्लाघा क्यों करते हो? मुल्ला ने कहा, महाराज, जिनका मन सदा ही ईश्वर के रंग में रंगा रहता है, बराबरी और कोई नहीं कर सकता। तब गुरुजी ने कहा, मैं अभाग्यशाली, ईर्ष्यालु तथा भुलक्कड़ हूँ, जो ईश्वर की ओर से निर्भय होकर नेकी बेदी का ख्याल नहीं करता। मैं उस प्रभु का सेवक हूँ और उसके दासों की चरण धूलि चाहता हूँ। गुरु जी ने यह उपदेशमय विचार सुनकर मुल्ला जी ने गुरु जी को नमस्कार किया और अपने अयोग्य वचन बोलने की क्षमा मांगी। सतनाम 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 जी, वाहेगुरु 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 जी। शुक्र है, शुक्र है, शुक्र है दातिया, तेरा शुक्र है, तेरा बहुत बहुत शुक्र है।